इम्रान हाश्मे के साथ काम कर चुकी एक बेहत मशूर अक्टरस का चौकाने वाला खुलासा 17 साल बाद इम्रान के साथ काम कर चुकी इस अक्टरस ने बोल सीन्स पर तोड़ी चुपी बोली मुझे गिरी हुई महिला के रूप में दिखा गया वेली अक्टरस है मल्लीका शिरावत जिनने कई फिल्मों में अपने बॉลड अंदास के लिए काफी सुर्खिया बटोरी है उन में से एक फिल्म मर्डर भी है मर्डर फिल्म साल 2004 में आई थी इस फिल्म में उन्होंने इमरान हाश्मी के साथ बेह maior gold scenes किये थे जो लंबे समय तक चर्चा में रहे थे अब फिल्म के 17 साल गुजर जाने के बाद मलीका शिरावत ने बोल्ड सीन्स को लेकर चुपपी तोड़ी है Times of India को दिये इंटर्व्यू में मलीका शिरावत ने 17 साल बात कहा कि फिल्म में बोल्ड सीन करने के बाद लोगों ने उनकी लगभग नैतिक तौर से हत्या कर दी थी मलीका शिरावत ने इंटर्व्यू में कहा जब मैंने साल 2004 मर्डर फिल्म में अभिने किया इस फिल्म में मेरे सीन को देखने के बाद लोगों ने मेरी लगभग नैतिक रूप से हत्या कर दी थी मुझे हर जगए गिरी हुई महिला के रूप में देखा गया था वर्तमान समय की बात करू जो चीजे में ने पहले की थी वो अपके समय में बिलकुल नॉर्मल हो गई है अब लोगों का फिल्म देखने का नजरिया बदल गया है हमारा सिनेमा भी बदल गया है मलीका शेरावत ने अपने फिल्मों में किरदारों को लेकर भी रियाक्शन दिया है उन्होंने इंटर्व्यू में आगे कहा लेकिन अब भी जब मैं इसके बारे में सोचती हूँ तो 50 और 60 के दशक के सिनेमा को कोई भी नहीं हरा सकता है उस समय महिलाओं के लिए हमारे पास अद्भुद भुमिकाय थी लेकिन हमारी फिल्मों में उस सुन्दर्ता की बड़े पैमाने पर कमी थी मैंने ऐसी भुमिकाय पाने के लिए सालों तक इंतजार किया है जिसका कोई मतलब हो मलिका शेरावत ने साल 2003 में फिल्म क्वाइस से करियर के शुरुआत की थी पहली फिल्म में उन्होंने बेहत बोल्ट सीन्स दिये थे इसके बाद उन्होंने साल 2004 में फिल्म मर्डर में भी कई बोल्ट सीन्स किये थे जिसके बाद दर्शकों का उनको लेकर नजरिया ही बदल गया था अब 17 साल बाद मल्लिका ने अपनी बात रखी है उनके इस कन्फिशन पर आपके क्या रियाक्शन्स हैं? उसकरी अपने कमेंट्स